नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड पंचायत चुनाव साल के अंत तक, मंत्री आलमगीर। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर झारखंड में सुगबुगाहट तेज हो गई है। बता दें, झारखंड में साल 2021 के अंत तक यानी दिसंबर माह में पंचायत चुनाव की संभावना बन रही है। इसको लेकर पंचायती राज विभाग की ओर से आवश्यक कार्रवाई भी तेज हो गई है। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने दिसंबर माह के अंत में चुनाव होने के संकेत दिए हैं। बता दें, मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि झारखंड में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी हो रही है। संभावना है कि दिसंबर माह के अंत तक तैयारी पूरी हो जाए। इसको लेकर विभाग को रूपरेखा तैयार करने को कहा गया है। विभाग में इसको लेकर आवश्यक संलेख तैयार हो रहा है। उन्होंने कहा कि रूपरेखा तैयार हो जाने के बाद इस संबंध में सीएम हेमंत सोरेन से बातचीत की जाएगी, फिर आगे की कार्रवाई की जाएगी। रांची में प्याज पचास रुपये प्रति किलो, पेट्रोल सौ के पार। त्योहारी सीजन और पिछले दिनों हुए लगातार बारिश का असर हरी सब्जियों पर साफ दिख रहा है। बता दें, प्याज और टमाटर की कीमत लगातार बढ़ रही है। वहीं खुदरा बाजार में प्याज पचास रुपये प्रति किलो और टमाटर साठ रुपये प्रति किलो तक बिक रहा है। इसी बीच रांची में पेट्रोल ने भी शतक बना दिया है। बता दें, रांची में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये प्रति लीटर के पार चली गई है। रविवार को पेट्रोल की कीमत सौ रुपया पंद्रह पैसा प्रति लीटर रही। अठारह नवंबर को आएगी टी ट्वेंटी टीम। उन्नीस नवंबर को होने वाले Bharat New Zealand T twenty match से संकट टल गया है। बता दें, आईएएस अफसर की शादी के लिए होटल रेडिसन ब्लू में कराई गई इक्कीस कमरों की बुकिंग कैंसिल कर दी गई है। बता दें, कमरों की बुकिंग कराने वाले लक्ष्मण प्रसाद ने चौदह अक्टूबर को इससे संबंधित ईमेल होटल प्रबंधन को भेजा है। बता दें, बिहार में पदस्थापित दो हज़ार सोलह बैच के आईएएस अफसर की शादी स्टेशन रोड स्थित होटल बीएनआर चाणक्य से होगी। अंतिम समय में होटल की उपलब्धता सुनिश्चित होने के कारण फिलहाल मैच के आयोजन से संकट टल गया है। एक माह में दोगुने हुए कोरोना के एक्टिव केस। हाल में कोरोना के मामले बढ़े हैं, खासकर त्योहारों के इस मौसम में। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने पूजा के बाद जांच में तेजी लाने का निर्देश दिया है। जानकारी के अनुसार एक माह में ही कोरोना के एक्टिव केस दोगुने हो गए हैं। बता दें, कोरोना जब न्यूनतम स्तर पर पहुंचा था तब राज्य में पचपन एक्टिव केस थे, जो अब बढ़कर एक सौ तीस हो गए हैं। विभाग इस पर पैनी नज़र रखे हुए हैं। इधर पूजा के दौरान भी शहर के पूजा पंडालों में भीड़ उमड़ पड़ी थी। स्वास्थ्य विभाग का यह जानना चाहता है कि पूजा में लोग संक्रमित हुए हैं या नहीं। इसे लेकर पूजा से चार से पाँच दिनों के बाद जो केस बढ़े हैं या घटे हैं उसके डाटा का विभाग अध्ययन करेगा।
झारखंड में शिक्षक नियुक्ति की तैयारी। प्राथमिक से लेकर प्लस टू तक के स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी अब एक ही डिग्री के आधार पर आवेदन कर सकते हैं। भारत सरकार ने शिक्षक नियुक्ति को लेकर तय प्रावधानों में बदलाव किया है। इसे लेकर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने पत्र जारी कर दिया है। बता दें, प्राथमिक से लेकर प्लस टू विद्यालय तक में शिक्षक नियुक्ति के लिए पूर्व निर्धारित योग्यता के अलावा वैसे अभ्यर्थी जिन्हें पीजी में पचपन फीसद अंक मिले हों और तीन वर्षीय एकीकृत बीएड एमएड कोर्स किया हो, वे आवेदन जमा कर सकते हैं। पलामू का हैदरनगर बाजार अनिश्चित काल के लिए बंद। झारखंड के पलामू जिला अंतर्गत हैदरनगर में विजयदशमी के दिन मां दुर्गा की प्रतिमा के साथ विसर्जन जुलूस में लाउडस्पीकर नहीं बजाने को लेकर पूजा समिति और पुलिस के बीच तीखी नोकाझोंकी हुई। इस विवाद में हैदरनगर थाना पुलिस ने एक नामजद और सौ अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। इसके विरोध में हैदरनगर के व्यवसायियों ने रविवार को बाजार बंद कर दिया। मां छिन्नमस्तिके मंदिर में उमड़ा जनसैलाब। देश के प्रसिद्ध सिद्धपीठ स्थल रामगढ़ के रजरप्पा मंदिर में नवरात्र के महानवमी व विजयदशमी के शुभ मुहूर्त को लेकर गुरुवार एवं शुक्रवार को श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। बता दें, मध्य रात्रि से ही श्रद्धालुओं के मंदिर पहुंचने की सिलसिला शुरू हो गया था, जिस कारण सुबह होते ही यहां भक्तों का जनसैलाब उमड़ पड़ा और श्रद्धालुओं की कतार लंबी होती हुई लगभग दो किलोमीटर दूर वन विभाग के रेस्ट हाउस तक पहुंच गया। भाजपा एसटी मोर्चा की बैठक तेईस से। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा की तीन दिवसीय राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक 22 अक्टूबर से शुरू होगी। बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत देश के शीर्ष नेता अपनी उपलब्धि दर्ज कराएंगे। बता दें, रविवार को भाजपा एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष समीर उरांव ने बैठक की तैयारी को लेकर मीडिया से जानकारी साझा की। इस मौके पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश भी उपस्थित थे। सेवानिवृत्त शिक्षकों व कर्मियों को दिया गया लाभ। गढ़वा जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने शनिवार को विशेष पेंशन दिवस आयोजित कर अपने विभाग से संबंधित 24 सेवानिवृत्त शिक्षकों व अन्य कर्मियों को विभिन्न सेवानिवृत्त लाभ प्रदान किए। हर माह की 15 तारीख को पेंशन दिवस आयोजित होता है, किंतु इस बार 15 को अवकाश होने के कारण 16 को आयोजित किया गया। बता दें, अस्वस्थता के कारण संजय कुमार ने अपने आवास पर ही अपने संबंधित कर्मियों तथा अपना पक्ष रखने के इच्छुक सेवानिवृत्त शिक्षकों व कर्मियों को बुलाकर उक्त कार्य को पूरा किया। झारखंड में कोरोना के सात नए केस मिले हैं, जो रांची से सात हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 122 है। भारत में चौदह हज़ार दो सौ चौरासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तिरासी हज़ार आठ सौ पचासी है।
सीबीएसई की दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए बड़ी पहल। सीबीएसई यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने पीडब्ल्यूडी विद्यार्थियों को परीक्षा लिखने के लिए एक सहायक देने का निर्णय लिया है, ताकि परीक्षा लिखने में उन्हें परेशानी न हो। बोर्ड ने स्कूलों को इस संबंध में निर्देश दिया है। कहा है कि ऐसे विद्यार्थियों की एक सूची तैयार करें। स्कूल पाँच पाँच छात्रों का पूल तैयार करेंगे। इसमें नौवीं के विद्यार्थी दसवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थी बारहवीं के छात्र के लिए परीक्षा लिखेंगे। इससे पीडब्ल्यूडी विद्यार्थियों को बड़ी राहत मिलेगी। लिखने वाले विद्यार्थी को बोर्ड पुरस्कृत भी करेगा। 18 साल के होने वाले मतदाता सूची में जुड़वा सकेंगे नाम। एक नवंबर से फोटो मतदाता सूची में मतदाता अपना नाम जुड़वा सकेंगे। इसे लेकर एक नवंबर से विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम की शुरुआत होने वाली है। वैसे लोग जिनकी आयु एक जनवरी 2022 को 18 वर्ष पूर्ण हो रही है या इससे अधिक है, मतदाता सूची में अपना निबंधन कर सकते हैं। बता दें, मतदाता सूची में निबंधन के लिए दावा एवं आपत्ति दर्ज करने की अवधि एक नवंबर 2021 से 30 नवंबर 2021 तक प्रपत्र छः के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। किसान समूह को मिलेगा 15 लाख रुपए। पीएम किसान एफपीओ योजना के माध्यम से केंद्र सरकार किसानों को 15 लाख रुपए की आर्थिक मदद देने जा रही है। बता दें, किसानों की आर्थिक मदद के लिए केंद्र सरकार लगातार प्रयासरत है। केंद्र सरकार एक बार फिर किसानों के लिए योजना लेकर आई है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार लगातार नई पहल कर रही है। इसी बीच सरकार किसानों को एक बड़ा गिफ्ट देने जा रही है। बता दें, सरकार किसानों के समूह को 15 लाख रुपए की सहायता दे रही है। सरकार ने पीएम किसान एफपीओ स्कीम की शुरुआत की है। इस योजना के तहत किसान उत्पादक संगठन को 15 लाख रुपए दिए जाएंगे। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बदलेगा सिलेबस। झारखंड के सभी सरकारी स्कूलों में सिलेबस बदलेगा। यह बदलाव 2023 से लागू होगा। यह बदलाव नई शिक्षा नीति के आधार पर होगा। बता दें, 2022 के मार्च तक स्कूलों के छात्र पुराने पाठ्यक्रम से ही पढ़ाई करेंगे। राज्य का स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी शुरू करने जा रहा है। बता दें, नई शिक्षा नीति में प्राइमरी, मिडिल, हाई और प्लस टू के लिए तय किए गए प्रावधानों को उसी के अनुरूप लागू करने के लिए शिक्षकों की टीम लगाई जाएगी। अगले साल से नए सिलेबस के अनुसार किताबों की छपाई की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। महंगाई के खिलाफ प्रधानमंत्री का पुतला दहन। झारखंड प्रदेश युवा राष्ट्रीय जनता दल की ओर से रविवार को पेट्रोलियम उत्पाद की कीमत में बेतहाशा बढ़ोतरी और महंगाई के खिलाफ अल्बर्ट एक्का चौक पर विरोध प्रदर्शन किया। इस क्रम में कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला दहन किया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में कमेटी के अध्यक्ष रंजन कुमार ने कहा कि केंद्र की एनडीए सरकार के कार्यकाल में देश का आमजन बेहाल हो गया है। महंगाई चरम पर है। पेट्रोलियम उत्पाद की कीमत में वृद्धि का असर खाद्यान्न, यात्रा, माल परिवहन समेत दैनिक जरूरत के सामान पर भी दिख रहा है।
एक नवंबर को शिक्षकों को सम्मानित करेगा पासवा। Private school and children welfare association के पूर्वी सिंहभूम शाखा की ओर से एक नवंबर को जमशेदपुर माइकल जॉन ऑडिटोरियम में शिक्षक सम्मान समारोह आयोजित किया जाएगा। बता दें, समारोह को लेकर प्रदेश पासवा अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे, उपाध्यक्ष लाल किशोर नाथ शाहदेव ने उपस्थिति रविवार को जमशेदपुर में बैठक की। इस बैठक की अध्यक्षता पूर्वी सिंहभूम जिला अध्यक्ष रमन कुमार झा ने की। बैठक में निजी स्कूलों के 500 से अधिक शिक्षकों को सम्मानित करने का निर्णय लिया गया है। रांची में 23 और 24 अक्टूबर को होगा देश भर के जनजाति नेताओं का महाकुंभ। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा की दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्य समिति बैठक 23-24 अक्टूबर को रांची में होगी। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह सांसद समीर उरांव ने कहा कि उद्घाटन सत्र में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी शामिल होंगे। उससे एक दिन पूर्व 22 अक्टूबर की शाम मोर्चा के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक होगी। इस महाकुंभ में देश भर के जनजाति नेता शामिल होंगे। यह झारखंड के लिए सौभाग्य की बात है कि भाजपा झारखंड इकाई को राष्ट्रीय कार्य समिति करने का अवसर प्राप्त हुआ है। झारखंड के 23 लाख लोगों ने समय पर नहीं ली वैक्सीन की दूसरी डोज। झारखंड में कोविड टीके की पहली डोज लेने के बाद दूसरी डोज नहीं लेने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। बता दें, राज्य में करीब 23 लाख लोगों ने तय समय पर टीके की दूसरी डोज नहीं ली है। इसमें करीब ग्यारह लाख वैसे हैं जिन्होंने बीते 10 दिन में समय पूरा होने के बावजूद दूसरी डोज नहीं ली है। बता दें, इस लापरवाही को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने गहन अभियान चलाकर टीकाकरण सुनिश्चित करने का निर्देश सभी डीसी को दिया है। इसके लिए सभी जिलों में माइक्रो प्लान बनाकर टीकाकरण के योग्य लोगों को चिन्हित कर उन्हें नज़दीकी कोविड नाइन्टीन सेंटर तक लाने का प्रयास करने का निर्देश दिया है। झारखंड में डायन हत्या पर केंद्र ने मांगी रिपोर्ट। झारखंड में डायन हत्याओं पर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्य सरकार से कार्रवाई रिपोर्ट मांगी है। केंद्र सरकार ने राज्यसभा में उठाए गए एक सवाल के जवाब में राज्य सरकार को कार्रवाई रिपोर्ट के लिए पत्र लिखा है। इसमें राज्य सरकार से पूछा गया है कि क्या राज्य के ग्रामीण इलाकों में डायन बिसाही को लेकर लगातार हत्याएँ हुई है। गृह मंत्रालय ने बीते तीन साल में डायन हत्या के कितने मामले हुए, इसकी जानकारी मांगी है। बता दें, राज्य सरकार से पूछा गया है कि डायन बिसाही मामले में अगर कोई पीड़ित हो तो उसे क्या सहायता दी गई है, कितने मामलों के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है, इसकी भी डिटेल रिपोर्ट राज्य सरकार से मांगी गई है।
बोकारो से बाइक चोरी मामला का खुलासा। झारखंड के बोकारो में दुर्गा पूजा के बाद सिटी इलाके में हुए बाइक चोरी के मामले में पुलिस ने उद्भेदन किया है। बता दें, पुलिस ने 10 चोरी की बाइक के साथ पाँच चोरों को गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी सिटी डीएसपी कुलदीप कुमार ने अपने कार्यालय कक्ष में पत्रकारों को दी है। गुमला में दो नाबालिग के साथ दस युवकों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर प्रखंड के गुरदरी थाना क्षेत्र के दो नाबालिग लड़कियों के साथ दस युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। दोनों पीड़िता अपने भाई के साथ दशहरा मेला देखकर घर वापस लौट रही थी। इसी बीच युवकों ने लड़कियों के भाई को मारपीट कर भगा दिया और फिर दोनों लड़कियों के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। इधर पुलिस आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी कर रही है। झारखंड के Hazaribag में आठ महीने बाद भी वन मिलियन बेकर्स अभियान की शुरुआत नहीं होने से बड़ी संख्या में युवा नाराज हैं। बता दें, परिवहन विभाग की ओर से मार्च 2021 में दो पहिया वाहन चालकों को on the spot driving licence देने की घोषणा के बाद Hazaribag डीटीओ ने बड़कागांव, बरही, मांडू सदर एवं बरकट्ठा के प्रत्येक विधानसभा में कैंप लगाने के साथ कर्मियों की नियुक्ति की थी। इस संबंध में डीटीओ ने पत्र जारी कर सभी बीडीओ को सहयोग करने के लिए कहा था। लाइसेंस पाने के लिए युवा उत्साहित थे। इधर आठ महीने इंतजार के बाद भी वन मिलियन बेकर्स अभियान की शुरुआत नहीं होने पर बड़ी संख्या में नाराज युवा विभाग एवं सरकार को कोसने में जुटे हैं।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले।
धन्यवाद।
साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।